नमस्कार यूपी तक में आपका स्वागत है मैं हूँ संतोष कुमार हम बात लखिमपूर में हिंसा की करेंगे और इस हिंसा में देश के केंद्रि ग्रह राज्य मंत्री अजय मिश्टा के बेटे आशिश मिश्टा की मौझूदगी पर करेंगे कि आखिर लखिमपूर पुलीस कैसे आशिश मिश्टा की मौझूदगी को सुनिश्चित कराने के लिए या वो मौझूद था कि नहीं इसको जाच कर रही है लखिमपूर पुलीस ने इसके लिए एड़वांस सर्विलेंस टेक्नीक का इस्तिमाल करना शुरू किया है एड़वांस सर्विलेंस टेक्नीक यानि BTS बेस ट्रांसीवर स्टेशन के जरिए एक जो टावर एक इलाके में अगर साधारन भाषा में समझाओं तो एक इलाके में जो मुबाइल का टावर लगा होता है उसके असपास एक्टिव सारे मुबाइल का कॉल डिटेल खंगाला जा रहा है उस मुबाइल के बारे में डिटेल जो जाच टीम है उसने इकठा कर ली है और उस मुबाईल में आशीश मिश्टा का मुबाईल भी शामिल है अब वो येत्ता करने की कोशिश कर रही है कि उस मुबाईल उस तावर के जरीए आशीश मिश्टा का मुबाईल किस दिशा में था और वहाँ पर कितना सिगनल्स का कंसेंट्रेशन था यानि कितने ज्यादा सिगनल वहाँ पर मिल रहे थे अमूमन माना जाता है कि अगर कोई मोबाईल किसी टावर के सबसे नजदीक होगा तो उसको ज्यादा सिगनल मिलेंगे ऐसे में बलबीरपुर गाओं और घटना इस्थल जहां पर यह हिंसा हुई वहाँ के मोबाईल टावर के जरिये पुलिस यह सुनिश्चित करेगी कि आशी श्मिश्रा घटना के बग कुस्ती वाले दंगल वाले करिक्रम में था या फिर घटना में तिकुनिया हिंसा के बग आशी श्मिश्रा अपने मोबाईल के साथ अंके दास की गाड़ी में मौजूद था ऐसा ही तमाम सवालों के जवाब तलाशने के लिए लखीमपुर पुलिस ने एडवांस सर्विलेंस टेक्निक का इस्तिमाल करना शुरू कर दिया है तमाम डिटेल्स उसके पास पर उपने के बाद जो सर्विलेंस टीम है जो जांच टीम है सुनिश्चित कर पाईगी कि आशी श्मिश्रा घटना इस्तल पर मौजूद थे या फिर नहीं और इसके बाद बारी आएगी उन पुलिस कर्मियों की जो आशी श्मिश्रा के मंत्री पिता की सुरक्षा में तै से जो पुलिस कर्मी वहाँ पर एक्स्टा फोर्स में तैनाच किये गए थे उनका भी बैयान लिया जाएगा ऐसे में पुलिस कर्मियों का बैयान और जो सर्विलेंस के मदद से जो डीटेल आएंगी वह आशी श्मिश्रा के भविश्र का निर्धारन करेंगी और तै होगा क्या श्मिश्रा तिकुनिया हिंसा में मौजूद थे या फिर नहीं यूपी तक में बस इतना ही नमस्कार